हलो फ्रेंट्स वेलकम टू विजाज होम किचिन में आपकी दोस नैंसी आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही हेल्दी लड्डू की रेसिपी आज हम बनाएंगे गुड़ के लड्डू और यह बहुत ही अच्छे इम्म्यूनिटी बूस्टर लड्डू है तो चलि सफेद तिल हैं इन्हें आप सेसमें सीट्स भी बोलते हैं इन्हें में ड्राय रोस्ट कर लूँगी और मैं आज आपको गुड़के लड्डू बहुत ही लिमिटेड चीजों में आप कैसे इम्म्यूनिटी बूस्टर लड्डू बना सकते हेल्दी लड्डू बना सकते आज गी में थोड़ा सा गी रोक लिया है जब यह मेल्ट हो जाएगा तो इसके अंदर में एक कटोरी आटा एट करूंगी जी हां गुड़ और आटे से मैं यह लड्डू बनाऊंगी आज और यह देखे आटे को इसके साथ में बहुत अच्छे से भून लूँगी आटे को आप अगर आप अच्छी क्वांटिटी में बना के रख लेंगे तो यह आपके मन्त तक चल जाते हैं एक दो महीने तक आप यह लड्डू रखके खा सकते यह देखें आटे को मैं बहुत अच्छे से चलाते वे भून लूँगी पस ध्यान रखिएगा आटे को आप अच्छे से कम यूज किया है चलें जाहिए तो उसमें गी और भी यूज कर सकते हैं और ईप इसके अंदर ड्राइफ्रूट्स टालूंगाया शब्त यह अन्य दर पीस लिया काजू को भी मैंने बहुत अच्छे से चौपर में चौप कर लिया था, आप चाहें तो इन्हें पीस भी सकते हैं, आप मोटे मोटे पीसिज में कट करके भी आट कर सकते हैं, ड्राइफरूट्स डालने के बाद भी मैं आटे को थोड़ी देर भूनूंगी, और जब आटा भूनने वाला हो, उससे थोड़ी देर पह तो यह आप जब बिल्कुल लड़ू बनाने चलें उस टाइम में भी एड कर सकते हैं, मुझे यह हल्की सी भूनी भी अच्छी लगती है, इसलिए मैं इसे आटे के साथ भूनने में डाल दिया है, आप चाहें तो इन्हें एन्ड में भी बिल्कुल एड कर सकते हैं, और इसके अंदर आज एड किये हैं, यह एक तेल हैं, अगर आप चाहते हैं, थोड़ा पीस के आपको इसका टेस्ट अच्छा लगता है, तो आप यह पीस के भी यूज कर सकते हैं, लेकिन मैं इन्हें ऐसे साबुत ही यूज करूंगी, यह मैंने गुड का पावडर ले लिया ह और यहां पर मैंने गैस को आफ कर दिया था, आफ करने के बाद भी आप ध्यान रखिएगा, इसे चलाते रहिएगा, क्योंकि हमारी कढ़ाई जो होती है, वो गरम होती है, तो जलने का डर रहता है, आटा जलना जाए, मैंने इसे एक साइट रख दिया था, ठंडा होने के के लिए, जब यह ठोड़ा सा ठंडा हो जाए, तो मैंने इसके अंदर रिल एक कर दिये हैं, और यह गुड़ का पावडर कर दिया और इसके साथ बहुत अच्छे से रूख कर लोंगी मैं इसे, अच्छे से मिक्स कर के अच्छे से थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ द कि जिससे थोड़ा सा थंडा हो जाए आपको बहुत जादा थंडा नहीं करना है हलका सा निवाया यह रहना चाहिए लड़ू बांदने के लिए जो आटा है वह इतना रहना चाहिए कि आप उसे हाथ में जब बांदे तो आपके हाथ ना जले यह देखे मैंने इसे थोड़ी शेयर कर चुकी हूँ बट यह मैं आपको इसलिए शो कर रही हूँ कि आप चाहे तो इसे मोदक के फॉर्म में भी बना सकते हैं अगर आपको लड़ू के फॉर्म में नहीं बनाना है तो लेकिन मैं एक ही एक या दो आपको यह बना के दिखाऊंगे इसके बाद मैं बंद हो जो भी अच्छी लगे वो शेप आप इसे दे सकते हैं आप इसे बर्फी के फॉर्म में भी रख सकते हैं और आप चाहें तो इसे ऐसे भी स्पून से खाने वाला भी से रख सकते हैं यह देखिए मोदक हमारा बन के त्यार है अब मैं लड़ू बना लूंगी इस ट जरूर करिएगा और बच्चों के लिए तो बहुत ही हल्दी होते हैं और जो हैल्थ कॉंशेंस है जिने चीनी खाना पसंद नहीं है वो तो यह बिल्कुली अपनी डाइट में इंग्लूट कर सकते हैं इसमें जैसे की गुड है और गुड बहुत जादा हेल्दी होता है हमा सबसे और अच्छी रह से पीस के साथ तब तक के लिए बाबाए